Hello everyone, welcome again. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ओजोन डिप्लीशन के बारे में बताऊंगी और ये हमारा जो है इकोलॉजी का लास्ट चैप्टर का लास्ट टॉपिक होगा। इसके बाद हमारी इकोलॉजी जो है वो टोटली कंप्लीट हो जाएगी। तो आज जो है हम ओजोन डिप्लीशन के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले ओजोन है क्या और इसको फिर बाद में जो है डिप्लीशन के जो रीज़न है जितने भी वो सब हम स्टडी करेंगे। तो बेसिकली जो हमारी एनवायरनमेंट होता है उसमें डिफरेंट टाइप के माइक्रो एनवायरनमेंट बनते हैं, like depending upon the temperature वहाँ पर हर तरह की स्फीयर बनते हैं। तो टोटली फोर स्फीयर होते हैं जो हमारी अर्थ से, अर्थ के सरफेस से जो है सबसे स्टार्टिंग में स्फीयर आता है that is troposphere, and troposphere के बाद हमारे पास स्ट्रेटोस्फीयर होता है और स्ट्रेटोस्फीयर के बाद थर्मोस्फीयर होता है एंड then हमारे पास आयनोस्फीयर होता है। तो इस तरीके से ये जो चार जोन बनते हैं हमारे एनवायरनमेंट के, तो उस बेस पर जो है टेम्परेचर जो वेरी करता है वहाँ पर, उस बेस पर ये चार जोन जो है फॉर्म होते हैं हमारे एनवायरनमेंट में। तो जो हमारी ओजोन होती है, ओजोन हमारी दो जगह पाई जाती है। वन ये हमारी ट्रोपोस्फीयर में मिलेगी, लेकिन ट्रोपोस्फीयर में जो ओजोन मिलती है उसको हम बैड ओजोन बोलते हैं क्योंकि वो किसी भी तरह से यूज़फुल नहीं है। और जो स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन मिलती है, जो स्ट्रेटोस्फीयर का रीज़न है वो हमारे अर्थ के सरफेस से 15 किलोमीटर से स्टार्ट होकर के 50 किलोमीटर तक रहता है। मतलब 15 किलोमीटर से पहले जो है वो ट्रोपोस्फीयर होगा और उसके बाद 15 से लेके 50 किलोमीटर तक हमारा पूरा का पूरा एनवायरनमेंट जो होगा वो स्ट्रेटोस्फीयर होगा। तो स्ट्रेटोस्फीयर में जो हमारी ओजोन बनती है वो वो गुड ओजोन बोलते हैं उसको, और वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है हमारे लिए क्योंकि जो भी हमारी अर्थ पर रेडिएशंस आती हैं, यूवी रेडिएशंस हो गई, तो उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए वो एक एक सरफेस की तरह काम करती है, एक ऐसे एब्जॉर्प्टिव सरफेस की तरह काम करती है जो ओजोन जो कि यूवी रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेता है और हमारी अर्थ सरफेस तक उसको नहीं पहुंचने देता, जिसकी वजह से डिफरेंट टाइप की जो डिजीजेज होती हैं वो रुक जाती हैं। तो यहाँ पर मैंने यही लिखा है that low concentration of ozone in troposphere is known as bad ozone and high concentration of ozone in stratosphere is known as good ozone. तो जो कि 16 से 25, सॉरी मैंने 50 किलोमीटर बताया, that is 25 kilometre from surface. तो सिक्सटीन से 25 किलोमीटर तक का जो एरिया होगा वो हमारा किसका होगा, स्ट्रेटोस्फीयर का होगा। उससे नीचे होगा ट्रोपोस्फीयर और उससे ऊपर होगा हमारा थर्मोस्फीयर। उसके बाद जो हमारी एक इंपॉर्टेंट यूनिट होती है, हम किसी भी चीज़ को अगर मेज़र करते हैं तो उसके लिए हमारे पास एक स्टैंडर्ड यूनिट होती है। तो ओजोन को मेज़र करने के लिए जो हमारे पास यूनिट है उसको हम बोलते हैं डॉब्सन यूनिट। इसकी जो थिकनेस होती है वो किस चीज़ में मेज़र की जाती है, that is measured in Dobson unit. तो वन डॉब्सन यूनिट का मतलब हो गया वन पार्ट्स पर बिलियन, और one parts per billion is equal to zero point zero zero one zero point zero one millimetre.
तो इस तरीके से हम डिफाइन कर सकते हैं कि one Dobson unit is equal to zero point zero one millimetre, इतनी थिकनेस उसकी होनी चाहिए। अब हम जानते हैं कि जो हमारी अर्थ है वो इक्वेटर पर डिफरेंट है और पोल्स पर डिफरेंट है। वहाँ पर उनका जो रीज़न है, जो एनवायरमेंटल कंडीशंस है वो डिफरेंट है। तो ओजोन की जो थिकनेस अगर हम इक्वेटर पर मेज़र करते हैं that is three hundred Dobson unit और थ्री मिलीमीटर, और अगर वही हम पोल पर मेज़र करते हैं तो वो है फोर हंड्रेड डॉब्सन यूनिट और फोर मिलीमीटर। मतलब हमारे जो पोल्स हैं वहाँ पर ओजोन की जो थिकनेस है वो ज़्यादा है as with respect to the equator. अगर हम इक्वेटर पर देखते हैं तो वहाँ पर जो है वन मिलीमीटर लेस ओजोन की uh, जो एक थिकनेस होगी वो मिली, मिलेगी हमें। अब यहाँ भी केमिकल रिएक्शन है जो कि मैं आपको यहाँ पर तो नहीं बताऊँगी, आप उसको एन सी ई आर टी में भी देख सकते हो। वहाँ पर एक ओजोन के फॉर्मेशन की एक नेचुरल प्रोसेस लिखी हुई है कि किस तरीके से जो ओजोन मिलती है हमारे नेचर में, जो हमारे स्ट्रेटोस्फीयर में बनती है, वो खुद बनती रहती है और खुद टूटती रहती है। वो एक नेचुरल फिनोमिना है, उसका बनने का, उसका फॉर्मेशन का और उसका डिग्रेडेशन का। तो वो एक नेचुरल फिनोमिना है। Natural formation and breakdown of ozone occurs at the stratosphere, ये उस एनवायरनमेंट में हमें मिलती है। एक यहाँ पर एक टर्म है that is O D S, that is ozone depleting substances. जो बहुत सारे ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो हमारी ओजोन को डिप्लीट करते हैं, वो पॉल्यूटेंट की तरह एक्ट करते हैं। जैसे कि हमारे एनवायरनमेंट को डर्टी बनाने के लिए कुछ पॉल्यूटेंट्स होते हैं जो हमारे ऑटोमोबाइल से आते हैं या किसी भी तरह के इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन से आते हैं, या जो भी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे लिए हार्मफुल होती हैं, वो एक पॉल्यूटेंट की तरह एक्ट करती हैं इन द एनवायरनमेंट. तो इसी तरह ओजोन को भी बहुत सारी चीज़ें इफेक्ट करती हैं। तो उसमें बहुत सारे ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो हमारी ओजोन को डिप्लीट करते हैं। दैट इज़ क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि हमारे रेफ्रिजरेटर से बहुत ज़्यादा अमाउंट में रिलीज होती है, दैट इज़ क्लोरोफ्लोरोकार्बन. उसके अलावा नाइट्रोजन के कुछ ऑक्साइड्स होते हैं जो हमारी ओजोन है उसको डिप्लीट करते हैं। मीथेन भी एक बहुत बड़ा रीज़न है ओजोन को डिप्लीट करने के लिए। इसीलिए जब ग्रीन हाउस गैसेस की कंसंट्रेशन बढ़ती है, जिनमें कि हमारी मीथेन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, तो जैसे जैसे मीथेन की कंसंट्रेशन इंक्रीज़ होती है उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग तो इंक्रीज़ होती ही है, साथ ही हमारी जो ओजोन है वो डिप्लीट होना स्टार्ट हो जाती है और यूवी रेडिएशंस बहुत ईजीली क्रॉस कर पाती हैं हमारे एनवायरनमेंट को। डिप्लीशन ऑफ स्ट्रेटोस्फीयर ओजोन, मतलब स्ट्रेटोस्फीयर में जो ओजोन है, मैं ट्रोपोस्फीयर वाली ओजोन की बात नहीं कर रही हूँ, वो बैड ओजोन है। स्ट्रेटोस्फीयर वाली जो गुड ओजोन है वो जब डिप्लीट होती है तो उसकी वजह से एक ओजोन होल क्रिएट होता है। मतलब उस जगह पर जहाँ पर ओजोन की थिकनेस जो है वो कम हो जाती है, वहाँ पर एक होल फॉर्म हो जाता है। और जो होल है सबसे पहले कहाँ पर डिस्कवर किया गया था, that was discovered in Antarctica in 1985। सबसे पहले वो अंटार्कटिका में ही डिस्कवर किया गया था। और किस सैटेलाइट के द्वारा वो डिस्कवर किया गया था, दैट वाज निम्बस सेवन। उस सैटेलाइट ने पता लगाया था कि अंटार्कटिका पे जो होल है वो ओजोन की डिप्लीशन की वजह से हुआ है। अब हम इसके हार्मफुल इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। देखो जो इसकी फॉर्मेशन की और डिग्रेडेशन की रिएक्शंस है वो मैंने यहाँ पर स्टडी नहीं करवाई हैं, तो आप एक बार एन सी चेक कर लेना। उसके अलावा अगर वो एन सी में नहीं होंगी तो आप इंटरनेट से एक बार उसको या किसी स्टैंडर्ड बुक से उसको ज़रूर चेक कर लेना। हार्मफुल इफ़ेक्ट्स जो हैं मैं यूवी रेडिएशंस के आप बता रही हूँ, उसकी वजह से क्या होता है कि जब एक होल बन जाएगा, जो हमारी अर्थ है वहाँ पर पोल्स पर एक होल बन गया है, ओजोन होल, लाइक अगर मैं अंटार्कटिका की बात कर रही हूँ तो वहाँ पर एक होल बन गया है। अब जो जो हमारी सन से रेज आती हैं, रेडिएशंस होती हैं, उसमें डिफरेंट टाइप की जो है वेवलेंथ वाली रेंज, वेवलेंथ रेंज में रेडिएशंस होती हैं। लाइक अगर विजिबल रीजन से कम वेवलेंथ वाली है पर हाई फ्रीक्वेंसी वाली है तो वो यूवी रेडिएशंस हैं। अगर वो विजिबल रीजन में आती हैं तो उसमें हमारा विबग्योर वाली सारी जो रेंजेस वाली वेवलेंथ है वो आती हैं, 400 टू 700 नैनोमीटर वाली। तो जो यूवी रेडिएशंस है वो हमारे लिए हार्मफुल होती हैं। तो यूवी रेडिएशंस बहुत ईजिली क्रॉस कर पा कर पाती हैं अगर जो होल है वो बहुत बड़ा है। तो ओजोन के डिप्लीशन की वजह से जो यूवी रेडिएशंस है वो अर्थ पर आती हैं, जो कि बहुत ज़्यादा स्किन डिजीज़ क्रिएट करती हैं। लाइक like, हमारी जो डीएनए होता है उसमें म्यूटेशंस करवा देती है, क्योंकि जो डीएनए का स्ट्रैंड होता है double stranded DNA, UV radiations की वजह से वो बेंट हो जाता है, उसमें ब्रेक आ जाता है, तो वो एक बेंट डीएनए फॉर्म हो जाता है। उसके अलावा जो डीएनए की रिपेयर मैकेनिज्म है वो भी होल्ट हो जाती है और स्किन कैंसर भी होते हैं, क्योंकि इसका डायरेक्ट इफेक्ट जो है हमारी स्किन पर होता है। यूवी रेडिएशन जब बहुत ज़्यादा हाई अमाउंट में लंबे टाइम तक एक्सपोज होगी हमारी स्किन पर तो it can create it can cause skin cancer. उसके अलावा ज़ीरोडर्मा भी होता है। ज़ीरोडर्मा एक तरह की पिगमेंटेशन टाइप एक डिजीज़ होती है जिसमें डिफरेंट टाइप के पिगमेंट्स जो है हमारी बॉडी पर फॉर्म होना शुरू हो जाते हैं, तो इसको ज़ीरोडर्मा बोलते हैं। तो इस तरीके से यूवी रेडिएशन के बहुत हार्मफुल इफेक्ट हैं एंड ये सब किस वजह से हो रहा है, ओजोन की डिप्लेशन की वजह से। इसीलिए ताकि ओजोन को सुरक्षित रखा जा सके, उसको सेफ रखा जा सके, एक गवर्नमेंट ने एक प्रोटोकॉल स्टार्ट किया, that is Montreal protocol, और ये 1987 में स्टार्ट किया गया था, but it was effective from 1989। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो बेसिकली ओजोन को डिप्लीट होने से बचाने के लिए स्टार्ट किया गया और ये इफेक्ट इफेक्टिव है जो 1989 से ये स्टार्ट हो चुका है, अमेंडमेंट हो चुका है इस प्रोटोकॉल का और ये कंटिन्यू चल रहा है और ये ओजोन को प्रोटेक्ट करने के लिए स्टार्ट किया गया था। तो इस तरीके से आज मैंने आपको अपने इस एनवायरमेंटल इशू वाले चैप्टर के सारे टॉपिक जो हैं वो कंप्लीट करवा दिए हैं। इकोलॉजी टोटली कंप्लीट हो चुकी है। N C E R T reading must है, वो आप ज़रूर लगा लेना एक बार। उसके अलावा I hope कि मैंने जितना भी पढ़ाया है उसको आप एक बार थोरोली स्टडी करोगे तो ईजिली कंसेप्ट को समझने में आपको हेल्प मिलेगी। उसके बाद आप एक बार रीडिंग लोगे तो ईजिली आपको समझ आ जाएगा कोई भी टॉपिक है। तो अब जो है हम आगे की तरफ देखते हैं कि कौन से चैप्टर स्टार्ट किए जाएंगे।
तो आज के लिए बस इतना ही, और एक बार अच्छे से इस चीज़ को, इसको पूरे चैप्टर को, पूरी इकोलॉजी को रीड कर लेना, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ मैं प्लस टू के लिए नहीं बता रही हूँ, बट ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नीट पॉइंट ऑफ व्यू से भी, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जो है इकोलॉजी पूरी की पूरी कवर करती है हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी। तो आई होप आप इन सब चीज़ों को थॉरली स्टडी करोगे और इन वीडियो से मेरी आपको बहुत हेल्प मिलेगी। Thank you friends.